Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Neha Yadav the fashion designer. और आज के इस वीडियो में मैं आपको anarkalisuit बताने वाली हूँ कि उसकी कटिंग एंड स्टिचिंग कैसे करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको मेज़रमेंट निकालना बता देती हूँ कि मेज़रमेंट कैसे निकालते हैं हम कलियों की। तो ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे मेज़रमेंट नोट की हुई है। मेरे पास जो टोटल लेंथ है सूट की वो है फिफ्टी, उसके अंदर मैंने टू इंच ऐड किया है क्योंकि नीचे फोल्ड होगा, ऊपर भी जाएगा और बीच में भी जाएगा सिलाई में, तो उसमें टू इंच एडिंग की है, फिफ्टी टू हो गया है। बॉडी की जो लेंथ है मेरे पास वो है सेवनटीन, तो मैंने फिफ्टी टू टोटल में से बॉडी की जो लेंथ है वो माइनस कर दी है तो थर्टी फाइव आ गई है। मेरे पास यहाँ पे ये सारी मेज़रमेंट्स थी चेस्ट की, बस्ट की एंड वेस्ट की। इसमें हमें हिप की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम वेस्ट तक हमारी बॉडी जो है वो आ रही है, तो हमें वेस्ट से लेनी है इसकी जो कलियों की हम साइज़ निशान लगाएंगे। तो सबसे पहले ही मैंने आपको निकालनी मेज़रमेंट ऑलरेडी सिखाई हुई है। तो जो हमारी ऊपर की बॉडी की कटिंग होगी वो बिल्कुल बेसिक जैसा हमारा सूट की कटिंग होती है वैसी ही होगी। उसका नीचे लिंक मैं दे दूंगी। मैं इस वीडियो में आपको कलियां कैसे कट करते हैं वो बताने वाली हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या चीज़ करनी है, कलियाँ कैसे निकालते हैं। जितनी भी आपकी वेस्ट होगी, जहाँ से भी मतलब आपकी जो ऊपर वाली बॉडी है ख़त्म हो रही है वहाँ से आपने मेज़रमेंट लेनी है। तो मेरी आ रही है थर्टी वन, उसमें मैंने टू इंच की लूजिंग दे दी है, थर्टी थ्री आ गया, उसका हाफ कर दिया मैंने, सिक्सटीन पॉइंट फाइव आ गया। अब कलियों की मेज़रमेंट कैसे निकालते हैं, जितनी भी आपने कलियां डालनी है, मैं यहाँ पे इस कपड़े में चौबीस कलियां डालने वाली हूँ, तो मैंने यहाँ पे चौबीस का आधा हो गया बारह, तो मैंने जितनी भी मेरी वेस्ट आई है सिक्सटीन पॉइंट फाइव उसको ट्वेल्व से डिवाइड कर दिया है, तो मेरे पास आ गया है वन पॉइंट थ्री। उसके अंदर मैंने पॉइंट फाइव सीम जो हमारा सिलाई में जाएगा दोनों साइड में उसके लिए ऐड किया, तो ये आ गया है वन पॉइंट एट। तो मैं इसका अप्रॉक्स जो है वो टू इंच लेके चल रही हूँ यहाँ पे। अगर आप यहाँ पे मान लीजिए टोटल जो है पूरे घेरे में बीस कलियाँ डाल रहे हैं तो आप इसको दस से डिवाइड करेंगे, जितनी भी कलियाँ डाल रहे हैं उससे हाफ से डिवाइड करेंगे। मैं यहाँ पे चौबीस कलियाँ डाल रही हूँ, मेरे पास जो है यहाँ पे पाँच मीटर फैब्रिक है। आपको अब आपको फैब्रिक का आइडिया कैसे लेना है कि किसमें कितनी कलियाँ लगेंगी। हमारी जो एक लेंथ होती है, मान लीजिए ये हमारी एक मीटर फैब्रिक है, तो हमेशा हमारा एक मीटर फैब्रिक के अंदर मिनिमम छः कलियाँ और मैक्सिमम सात कलियाँ निकलती है। अगर कोई पतला है तो उसकी सात निकल जाएंगी, मोटा है तो छः कलियाँ निकल जाएंगी यहाँ पे। ओके, एंड जो नीचे की हमारी विड्थ होती है, ये वाली जो विड्थ होती है, ऊपर से हमारा पतला आएगा ये, और हमारी जो नीचे वाली जो विड्थ होती है ये आप आठ इंच से बारह इंच तक ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जो मीडियम साइज़ है वो दस इंच लेके चल रही हूँ नीचे का। आप अगर आठ रखना चाहते हैं आठ भी रख सकते हो, ट्वेल्व भी रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये मैं जब कटिंग कर, अभी जब निशान लगाऊंगी तब आपको बताऊंगी कि चीज़ें कैसे, निशान कैसे लगाना है आपको। आपको बस मेज़रमेंट अच्छे से निकालनी आ जाएगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत ही आसान है कलियाँ कट करनी, आप देखते जाइए। मैं अभी जल्दी से स्टार्ट करती हूँ।
तो ये देखिए गाइज़, ये मेरे पास यहाँ पे फैब्रिक लिया हुआ है मैंने। मेरे पास ये टोटल फाइव मीटर फैब्रिक है, लेकिन मेरे पास ये ढाई ढाई मीटर के दो पीस है। आप इकट्ठा भी फाइव पाँच मीटर फैब्रिक ले सकते हैं, क्योंकि मेरे पास पीस में है इसलिए मैं इनको दो बार में कट करूँगी। बट आपको क्या करना है कि अगर आपका इकट्ठा फैब्रिक है तो जितनी भी हमारे पास यहाँ पे लेंथ निकली थी, हमारे पास जो यहाँ पे लेंथ थी नीचे की जिसकी हमने कलियाँ कट करनी है वो पैंतीस इंच आई थी। तो आपने क्या करना है, ये फैब्रिक मेरे पास यहाँ पे डबल है क्योंकि मैं इनको एक साथ कट कर लूँगी। आपने क्या करना है कि जितनी भी कलियाँ डालनी है उसके अकॉर्डिंग आपको उतनी ही बार ये फैब्रिक फोल्ड करना है। मैंने आपको बताया कि एक बार में जो है एक लेंथ के अंदर आपकी जो है छः से सात कलियाँ निकलती हैं। तो मैं यहाँ पे जो है चौबीस कलियाँ निकाल रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे क्या किया हुआ है कि ये यहाँ पे फैब्रिक मेरा ओपन साइड से है, जो ये वाले साइड है ये मेरा ऑन फोल्ड साइड है। मैं ये ऊपर इसमें बॉडी निकालूंगी। तो मैंने यहाँ पे, तो मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे ये जो ओपन वाली साइड है यहाँ से मैंने लेंथ का निशान लगाया है इस साइड में। ये मेरा पूरा जो निशान है मैंने लगा दिया है। सेम इसी तरीके से दूसरी साइड से भी आपको लेंथ लेके मैंने पैंतीस का निशान लेके ये सीधी जो लाइन है आपको दिख रही होगी ये मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया है। तो ये आप इसको अलग से कट कर दीजिए जितनी भी आपकी लेंथ आती है उसके अकॉर्डिंग। अगर आपका पाँच मीटर फैब्रिक इकट्ठा है तो आपको क्या करना है कि एक साइड को उठाना है इस टाइप से और जितनी भी आपकी लेंथ आ रही है, जैसे थर्टी फाइव लेंथ है तो थर्टी फाइव को चार बार ले लेना है, फोल्ड कर लेना है, तो आपकी सारी कलियां जो है वो एक साथ कट हो जाएंगी। अलग-अलग कट करना चाहते हो तो अलग-अलग भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अब बताती हूँ कि निशान कैसे लगाना है आप। तो मैंने यहाँ पे जो है सारी मेज़रमेंट निकाल ली है कलियों की, मैंने आपको दिखाई थी। तो आप, मैं नीचे से जो हमारी चौड़ाई होती है, नीचे वाली जो चौड़ाई है वो दस इंच ले रही हूँ, आप आठ इंच भी ले सकते हैं, बारह इंच भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे निशान लगा रही हूँ, दोनों साइड ओपन साइड, आप किसी भी साइड निशान लगा सकते हो। तो आप एक साइड निशान लगा लीजिए, मैं यहाँ पे दस इंच का निशान लगा रही हूँ। ये जितना भी आपने नीचे निशान लगाया है उसका हाफ निशान आपने ऊपर की साइड लगाना है। यहाँ पे दस लगाया है तो ऊपर यहाँ से लेके पाँच इंच का निशान लगाएंगे। अगर आपने नीचे बारह इंच का निशान लगाया है तो ऊपर छः का लगाएंगे, नीचे आठ लिया तो ऊपर चार का लगाएंगे। ऐसे करके निशान आपने लगाने हैं। अब जिस साइड आपने हाफ वाला निशान लिया है वहाँ पे आपको क्या करना है, जितने भी आपने हमने कलियाँ निकाली थी वेस्ट से, वेस्ट से हमने ट्वेल्व को डिवाइड किया था तो हमारे पास टू इंच आया था यहाँ पे। तो जो हमारा फाइव वाला निशान है उसका वन इंच हम इधर लगाएंगे, वन इंच इधर लगाएंगे, क्योंकि मेरे पास टू इंच है। मान लीजिए आपका यहाँ पे तीन इंच वेस्ट निकल रही है तो आपको डेढ़ इंच इस साइड लगाना है, डेढ़ इंच इस साइड लगाना है। तो मैं दोनों साइड में एक एक इंच का निशान लगा रही हूँ। यहाँ पे ये निशान लगा दिया मैंने। अब जो लाइन का एक इस साइड वाला जो निशान है, इस निशान को हम यहाँ पे जो दस इंच वाला निशान था इसके साथ मिला देंगे, और जो इस साइड वाला हमारा निशान आया था इसको हम बिल्कुल यहाँ पे कॉर्नर पे मिला देते हैं।
तो ये मैंने यहाँ पे निशान लगा दिया है। अब आपको क्या करना है, एक सीरीज़ में चलना है। कैसे, हमने पहले नीचे की साइड जो है दस इंच का निशान लगाया था, ऊपर पाँच इंच का निशान लगाया था ये। अब आपको क्या करना है कि नीचे की साइड में तो है जहाँ पे हमने ये पाँच इंच का निशान लगाया, तो ऊपर वाली साइड में अब हमें दस इंच का निशान लगाना है। तो अब हम ऊपर वाली साइड में दस इंच का निशान लगाएंगे और नीचे की साइड में जितनी हमारी वेस्ट थी, हमने कितनी वेस्ट ली है, दो इंच, तो आपको नीचे की साइड में यहाँ पे अब दो इंच का निशान लगाना है। ऐसे ही अब आप टेढ़े चलते जाएंगे, इस निशान को अब आप इस वाले के साथ मिला देंगे। फिर उसके बाद फिर से अगेन आपको उल्टा काम करना है, फिर से नीचे की साइड दस इंच का और ऊपर साइड दो इंच का निशान लगाना है। तो ऐसे ही ये पैलर्स के अंदर कट करते जाएंगे और ये सारी कलियां हमारी कट हो जाएंगी। तो ये देखो गाइज, मैंने यहाँ पे सारी कलियों के निशान लगा दिए। जैसे सेम मैंने आपको एक कली बताई थी, वैसे ही आपके सारी कलियाँ निकाल लेनी जितनी भी आपकी एंड तक निकलती है। तो मेरी इस लेंथ के अंदर जो है छः कलियाँ निकली है टोटल। तो मैंने यहाँ पे डबल फैब्रिक किया हुआ है, इसका मतलब बारह कलियाँ निकल गई है। मैं सेम इसी तरीके से जो मेरा ये हाफ फैब्रिक जो बचा हुआ है, इसमें से भी मैं बारह कलियाँ निकाल लूँगी लेंथ लेके। तो सबसे पहले मैं जो यहाँ पे मेरे लेंथ है ये वाली, इस ऊपर वाले फैब्रिक को अलग कर देती हूँ, इसको निकाल देती हूँ मैं। तो ये मैंने यहाँ पे जो मेरी लेंथ थी वो ऊपर एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसको निकाल दिया है। अब हमें कलियाँ कट करनी है, तो मैं आपको दो कलियाँ कट करके दिखा देती हूँ। सेम वैसे ही सारी कलियाँ कट होंगी, हमने जो निशान तो ऑलरेडी लगाए हुए हैं यहाँ पे। तो ये जो हमारा सबसे पहले साइड वाला निशान था, मैं ये कट कर रही हूँ यहाँ पे, बिल्कुल नीचे कॉर्नर तक जाएंगे हम इसको कट करते हुए। जो जो हमने निशान लगाए सेम उसके ऊपर जाना है आपने। उसके बाद जो हमारा ये वाला निशान था सेम इसको कट कर लेंगे, फिर सारी ये, तो हमारी इसी तरीके से सारी कलियां कट हो जाएंगी। तो ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे जो ये सारी कलियां कट कर ली हैं, आपको दिख रही होंगी, ये सारी कलियां कट हो गई है मेरे पास यहाँ पे। ये टोटल बारह कलियाँ हैं, सेम इसी तरीके से मैं बारह कलियाँ और कट करूँगी जैसे ये कट की है, तो हम सेम वैसे ही वो भी कट कर लेते हैं। ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे जो बाकी कलियाँ थी वो भी कट कर ली हैं। तो मेरे पास बारह कलियाँ ये हैं और बारह कलियाँ ये हैं, तो बारह कलियाँ हम एक साइड जोड़ेंगे, बारह एक साइड जोड़ेंगे। ऊपर की जो बॉडी है वो भी मैंने यहाँ पे कट कर ली है। इसकी मैंने आपको कटिंग इसलिए नहीं दिखाई है क्योंकि Basic Suit की जो कटिंग होती है बिल्कुल सेम वही कटिंग है, बस मैंने पॉइंट फाइव जो है वो बैक में एक्स्ट्रा लिया क्योंकि मैं यहाँ पे जिप लगाऊंगी, तो बस यही चेंज है इसके अंदर। बाकी इसके जो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रही हूँ, अगर आपको बेसिक की नहीं कटिंग आती है तो आप वहाँ से देख के उसकी कटिंग कर सकते हैं। सिर्फ हमने लेंथ शॉर्ट कर दी है, बाकी कुछ भी नहीं है, बाकी सब कुछ सेम चीज़ें हैं। एंड स्लीव की भी मैंने जो कटिंग की हुई है वो मैंने ऑलरेडी आपको बताई हुई है कटिंग एंड स्टिचिंग कैसे करते हैं स्लीव की। तो अब इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कलियों को जोड़ना कैसे है और ये कंप्लीट इसकी सूट की स्टिचिंग कैसे करनी है। तो आप हमारे साथ बने रहिए, नेक्स्ट वीडियो भी ज़रूर देखिएगा, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कि ये सूट आपको कैसे तैयार करना है और ये बन के बहुत ही सुंदर लुक देगा। तब तक के लिए धन्यवाद।